गुजरात टाइटंस से 6 विकेट से हार कर रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर IPL 2023 के प्लेऑफ से बाहर हो गई है और इसी के साथ आरसीबी का 15 साल से जो आईपीएल टाइटल जीतने का सपना था वो एक बार फिर अधूरा रह गया है। नमस्कार, मैं हूं Sunita और आप देख रहे हैं एनडीटीवी स्पोर्ट्स। आईपीएल सीजन 16 का आखिरी लीग मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और गुजरात टाइटंस के बीच खेला गया, जिसमें गुजरात ने 6 विकेट से शानदार जीत दर्ज की। इस मैच में दो शानदार शतक देखने को मिले। पहला शतक विराट कोहली ने लगाया, ये उनका बैक टू बैक दूसरा हंड्रेड था और उसके बाद चेज करते हुए शुभमन गिल के बल्ले से भी 104 रन की शतकीय पारी देखने को मिली। लेकिन सबसे बड़ी खबर इस वक्त की यही है कि प्लेऑफ का समीकरण अब साफ हो गया है। आईपीएल सीजन 16 के लिए जो चारों टीमें हैं प्लेऑफ के लिए वो सामने आ गई हैं। सबसे पहले गुजरात टाइटंस ने क्वालिफाई किया था, उसके बाद चेन्नई सुपर किंग्स दूसरी टीम बनी थी क्वालिफाई करने वाली, फिर यहाँ पर लखनऊ सुपर जायंट्स ने भी क्वालिफाई किया था और अब मुंबई और गुजरात, मुंबई और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर में से किसी एक टीम के बीच में जो कांटा है वो फंसा हुआ था कि कौन सी टीम जो है वो क्वालिफाई करेगी और आखिर में मुंबई इंडियंस ने प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई कर लिया है। गुजरात ने बैंगलोर को हराया और इसी के साथ उसे प्लेऑफ से बाहर का रास्ता भी दिखा दिया। अब जो पहला क्वालिफायर मुकाबला है वो चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटंस के बीच 23 मई यानी कि मंगलवार को खेला जाएगा और उस मुकाबले को जीतने वाली टीम डायरेक्ट फाइनल में खेलेगी और उस मुकाबले को हारने वाली जो टीम है वो दूसरे क्वालिफायर में भिड़ेगी एलिमिनेटर में हारने वाली टीम से। तो एलिमिनेटर में माफ़ कीजिएगा, जीतने वाली टीम से। तो इस तरह से ये मुकाबले प्लेऑफ के खेले जाएंगे और समीकरण अब साफ हो गया है। आखिरी लीग मुकाबला यानी कि 70वां मुकाबला खेला गया और उसमें जाकर प्लेऑफ की तस्वीर सामने आई है। लेकिन आरसीबी के फैंस के लिए एक बड़ा झटका है क्योंकि ये मस्ट विन मैच था। बारिश की वजह से 55 मिनट की देरी से शुरू हुआ था और उसके बाद यहाँ पर रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर को हार भी झेलनी पड़ी। विराट कोहली का जो शतक है वो बेकार यहाँ पर गया, लेकिन शुभमन गिल ने सभी का दिल जीत लिया। इस मैच में शानदार शतकीय पारी खेली जिसमें 8 ज़बरदस्त छक्के उन्होंने लगाए और दो शतक यहाँ पर देखने को मिले। सबसे खास बात यह भी रही कि विराट कोहली ने अपने शतक के साथ एक बड़ा रिकॉर्ड भी बनाया। वे आईपीएल हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज बने, ये एक बड़ा रिकॉर्ड है। इससे पहले विराट कोहली और क्रिस गेल जो है समान रूप से छः छः शतकों के साथ आईपीएल इतिहास में सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज थे, लेकिन इस मैच में शतक लगाने के साथ ही विराट कोहली आईपीएल हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज बन गए। और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यही है कि प्लेऑफ का जो सारा समीकरण है वो साफ हो गया है। चार टीमें तय हो गई हैं। एलिमिनेटर में अब लखनऊ सुपर जायंट्स के सामने होंगी मुंबई इंडियंस। तो ये पूरी इस वक्त की जो ताज़ा अपडेट थी वो थी प्लेऑफ को लेकर। अब आपको क्या लगता है कि पहला जो क्वालिफायर होगा उसमें कौन सी टीम जीतेगी और सीधे फाइनल में जाएगी? चेन्नई सुपर किंग्स और गुजरात टाइटंस के बीच ये मुकाबला खेला जाएगा तेईस मई को और साफ हो जाएगी उसके बाद पहली टीम की कौन सी फाइनल में जा रही है। आपकी प्रेडिक्शन क्या कहती है हमारे साथ कमेंट सेक्शन में साझा ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, बाकी की अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए एनडीटीवी स्पोर्ट्स।